आपकी काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि भैया आप कुछ ना कुछ तो स्टार्ट कीजिए, लॉकडाउन में काफ़ी मज़े हो गए और वीडियोस आपकी आ नहीं रही। मैंने सोचा कि क्यों ना आप दोबारा से स्टार्ट करते हैं। सो शुरू से करते हैं शुरुआत इस चैनल पर javascript की। आप सोचेंगे कि javascript क्यों, पाइथन क्यों नहीं? पाइथन के लिए भी हम बाद में सीरीज बना देंगे, लेकिन javascript की काफ़ी ज़्यादा डिमांड आ रही थी। अगर आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जिनको जावा पढ़नी है तो वो मेरे दूसरे चैनल पर जा सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से Java Course चैनल पर देख सकते हैं। लेकिन इस चैनल पर मैं सबसे पहले स्टार्ट करता हूं javascript को। सो javascript को बताने की वजह यही है कि आपकी एक तो डिमांड ज़्यादा आ रही है, दूसरा मार्केट में भी ये काफ़ी पॉपुलर है, उसकी ज़्यादा डिमांड है। जैसे कि reactJs, एंगुलर के डेवलपर चाहिए मार्केट में, व्यू js के डेवलपर चाहिए मार्केट में, मीटियोर चाहिए, गेट्स भी है, और आपका nodejs है, और आपका एक्सप्रेस js है, सब javascript की चीज़ है। हालांकि पाइथन की भी डिमांड है, लेकिन पाइथन को हम बाद में पढ़ लेंगे। तो इसीलिए मैंने सोचा क्यों ना आप javascript को स्टार्ट किया जाए। तो अपने प्यार को जाहिर कीजिएगा, वीडियो को लाइक, वीडियो को शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं। js का मतलब होता है javascript, वो सेम चीज है। जैसे कि JavaScript is a programming language for the web. आप चाहें तो यहां पर एंड्रॉइड या आईओएस भी बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि आजकल रिएक्ट नेटिव की मदद से आप हाइब्रिड एंड्रॉइड एप्लीकेशन या आईओएस एप्लीकेशन को बना सकते हैं यूजिंग javascript. तो इसलिए javascript आपकी एक programming लैंग्वेज है जो कि मदद करती है आपकी वेब डेवलपमेंट, साथ में एंड्रॉइड और आईओएस के एप्लीकेशन को डेवलप करने के लिए। तो यहां पर एक चीज और है कि JavaScript can update and change both HTML and CSS, यानी कि HTML यानी कि hyper text markup language, CSS यानी कि कास्केडिंग स्टाइल शीट, दोनों को अपडेट और चेंज करने के लिए, यानी कि बिहेवियर बनाने के लिए, बिहेवियर चेंज करने के लिए, लुक एंड फील चेंज करने के लिए आप javascript का यूज कर सकते हैं। तो यहां पर आप ध्यान दीजिए, यहां पर आपका HTML, CSS और javascript। जब भी आप HTML की बात करते हैं तो वो एक बेसिक सा स्ट्रक्चर बनाता है, जैसे कि ये इंसान का एक स्ट्रक्चर होता है, ये कंकाल है। और जब आप CSS की बात करते हैं तो वो उसमें लुक एंड फील को प्रोवाइड करता है, यानी कलर वगैरह या डिजाइनिंग वगैरह प्रोवाइड करता है। तो इसीलिए ये जो कंकाल था, हमने इसमें CSS का यूज किया और ये बंदा, ये खूबसूरत सा लड़का यहां पर बनकर आ गया। इसे क्या बोलते हैं? CSS। यानी कि HTML और CSS की मदद से आप एक नॉर्मल सी स्टैटिक वेबसाइट बना सकते हैं, लेकिन वो रेस्पॉन्सिव नहीं होगी, उसमें आप कोई भी बिहेवियर नहीं देख पाएंगे। जैसे कि आपने किसी बटन पर क्लिक किया और कुछ भी, कोई भी रेस्पॉन्स आपको वेबसाइट पर देखने को मिले, ऐसा कुछ आपको दिखाई नहीं देगा अगर आप javascript का यूज नहीं करते हैं। यानी कि अगर आपको जैसे कि स्केटिंग कर रहा है या आपको जंप करना है या फिर आपको स्विमिंग करना है, कुछ भी स्किल को परफॉर्म करना है, कुछ भी बिहेवियर आपको लेके आना है अपनी वेबसाइट में, तो आपको javascript का यूज करना पड़ता है। जैसे कि अब अगर आपने किसी बटन को क्लिक किया, सपोज कीजिए कोई पैराग्राफ लिखा हुआ है, आपने बटन को क्लिक किया और जैसे ही बटन क्लिक हुआ तो आपका पैराग्राफ चेंज हो गया, वो सब मुमकिन है आपका javascript से। तो इसलिए javascript, HTML और सीएसएस की मदद से आप बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही रेस्पॉन्सिव वेबसाइट को डेवलप कर सकते हैं। JavaScript, HTML, CSS पढ़ने के बाद इस पूरी सीरीज में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किस प्रकार से आप वेबसाइट को बना सकते हैं इन तीनों लैंग्वेज की मदद से। पुराने जमाने में हम मशीन लेवल की programming करते थे, यानी कि zero one one zero one one binary numbers पे काम करते थे, लेकिन धीरे धीरे हमारे जो काम करने का तरीका है वो फास्ट होता गया। इसी प्रकार से आज की डेट में हम javascript को और ज्यादा इजी कर चुके हैं, यानी कि javascript में आपके लिए फ्री में लाइब्रेरीज और फ्रेमवर्क्स प्रोवाइड किए गए हैं। जैसे कि अगर आप यहाँ बात करते हैं मीटियोर की, एम्बर js की, reactJs की, व्यू js की, angular js की, पॉलीमर js की, यानी कि अगर आपको javascript आती है तो आप इनमें से कोई एक या इन सभी को यूज कर सकते हैं और आपको दिक्कत भी नहीं होगी, क्योंकि ये सभी काम करेंगे बेसिक इस पर, javascript पर। जैसे कि reactJs है, ये यूज किस लिए हो रहा है? आपका वेबसाइट को डेवलप करने के लिए यूज हो रहा है, यानी कि फ्रंट एंड डिजाइन करने के लिए यूज हो रहा है। इसी प्रकार से व्यू js है, angular js है, इसी प्रकार से nodejs भी आपके पास है, लेकिन nodejs आपका बैक एंड के लिए यूज हो रहा है। इसी प्रकार से आपके पास एक्सप्रेस js है, जो कि nodejs का एक तरीके से लाइब्रेरी है, वो भी आपका बैक एंड पर यूज होता है। तो इस प्रकार से करना क्या है कि चीज सीखनी है एक, यानी कि javascript, और बहुत सारी नॉलेज आपके पास आ जाएगी आराम से। अब कौन सी लाइब्रेरी और कौन सा फ्रेमवर्क पब्लिक को पसंद है, 2012 से 2019 तक का ग्राफ मैंने आपको शो किया है। हालांकि 2022 में भी कुछ कुछ सेम ही है, जैसे कि रिएक्ट जो कि Facebook द्वारा बनाया गया था, यहां पर आप देखेंगे कि रिएक्ट को Facebook ने डेवलप किया था और ये काफी ज्यादा पॉपुलर है 2019 में भी और 2022 में भी ये नंबर वन पर ही है जहां तक मुझे पता है, और मैं भी इसे पर्सनली पसंद करता हूं और यूज भी करता हूं। इसी प्रकार से view js, angular, ये तीनों फ्रेमवर्क और लाइब्रेरी एक दूसरे के ऊपर नीचे वन टू थ्री होती रहती है हर साल। तो ये ज़्यादा पॉपुलर है, इसलिए आपको करना क्या, javascript सीखनी है, then आपको reactJs या व्यू या एंगुलर, आप तीनों में से एक को सीख सकते हैं, जिसकी मदद से आप फ्रंट एंड को आसानी से डिजाइन कर सकते हैं। JavaScript was invented by Brendan Eich in 1995। ये काफी पुरानी है लेकिन पॉपुलर अब जाकर हुई है। कोई भी अच्छी चीज एक साथ पॉपुलर नहीं होती है, जैसे कि कोटलिन आपकी 2011 में गूगल ने लॉन्च की थी, लेकिन काफी समय लग गया उसको फेमस होने में। तो इसी प्रकार से javascript आपकी उन्नीस सौ पचानवे में बनी थी, लेकिन अब जाकर काफी ज्यादा पॉपुलर हुई है। और ये 1997 में स्टैंडर्डाइज हो गई थी, इकमा इसका नाम था। इकमा 262 जो है इसका ऑफिशियल नेम है इस स्टैंडर्डाइजेशन का, और इकमा स्क्रिप्ट जो है इसका ऑफिशियल नेम है इस लैंग्वेज का। javascript को रन करने के लिए आपको कोई कंपाइलर, असेंबलर या इंटरप्रेटर की जरूरत है नहीं, क्योंकि ये आपके सिस्टम में ऑलरेडी इंस्टॉल होता है। अगर आप ब्राउजर को ओपन करेंगे तो ब्राउजर आपका ऑटोमेटिक सपोर्टेड होता है javascript के लिए। इसी प्रकार से आपको सिंपली एक टेक्स्ट एडिटर चाहिए, आप चाहे तो नोटपैड पर भी काम कर सकते हैं, आप चाहे तो विजुअल स्टूडियो कोड पर भी काम कर सकते हैं, या फिर कोई भी आईडीई का यूज कर सकते हैं। मैं आज की इस वीडियो में जब पहला प्रोग्राम बनाऊंगा तो आपको नोटपैड पर काम करना सिखाऊंगा, then मैं विजुअल स्टूडियो कोड यानी कि बीएस कोड पर भी काम करूंगा। तो सिंपल है कि javascript के लिए आपको ज्यादा दिमाग मारने की जरूरत नहीं है, सिंपली एचटीएमएल पर आप काम कर सकते हैं, उस एचटीएमएल फाइल को आप ब्राउजर पर ओपन कर सकते हैं और javascript आपका वर्किंग पोजीशन में होगा।